हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Mdu Help में। एमडीयू की तरफ से UMC Hearing की लिस्ट जारी की गई है। जिन भी स्टूडेंट की एग्जाम के दौरान यूएमसी बन गई थी, यूएमसी मीन्स केस बन गया था जिन भी स्टूडेंट का एग्जाम के दौरान, उनकी लिस्ट जारी की गई है। टोटल दो लिस्ट जारी की गई है यूएमसी केसेस हियरिंग की। दोनों ही लिस्ट को डाउनलोड करके चेक करेंगे कौन कौन से कोर्सेज की, कौन कौन से सेमेस्टर की यूएमसी हियरिंग के रिगार्डिंग वो लिस्ट जारी की गई है। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर प्रेस कर ले, जिससे एमडीयू से जुड़ी कोई भी अपडेट हो उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। Instagram, फेसबुक, टेलीग्राम और व्हाट्सएप चैनल पर अगर आपने फॉलो नहीं किया तो वहां पर भी फॉलो कर लीजिए। सभी का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक करके आप सीधे ही फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए अब वीडियो को शुरू करते हैं। यूएमसी हियरिंग की पहली लिस्ट को मैंने डाउनलोड कर लिया है, एमडीयू की तरफ से लिस्ट जारी की गई है। सबसे पहले बीएड के फर्स्ट ईयर के जो स्टूडेंट है जिनके जून जुलाई मंथ में अभी 2024 में एग्जाम हुए थे, साथ में बीटेक के सेकंड सेमेस्टर के, फोर्थ सेमेस्टर के, सिक्स सेमेस्टर के, एट्थ सेमेस्टर के जो स्टूडेंट है जिनके एग्जाम मई जून मंथ में हुए थे अभी 2024 में, जिन्होंने री हियरिंग के लिए अप्लाई किया था, आप सभी की जो यूएमसी हियरिंग है वो 30 सितंबर को रहेगी। साढ़े दस बजे हियरिंग आपकी स्टार्ट हो जाएगी। Office of controller of examination MDU university Rohtak, यहाँ पर आपको पहुंच जाना है। जितने भी स्टूडेंट के नीचे रोल नंबर मेंशन है, आप सभी स्टूडेंट की जो हियरिंग है 30 सितंबर को है। साढ़े नौ बजे तक आपको पहुंच जाना है। साढ़े दस बजे आपकी हियरिंग स्टार्ट हो जाएगी। एक घंटा पहले आपको यहाँ पर पहुंचना है, आप चेक कर सकते हैं। अगर कोई स्टूडेंट डिसीजन से सेटिस्फाई नहीं है तो डिसीजन आने के बाद 30 दिन के अंदर अंदर री हियरिंग के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आपकी जो री हियरिंग हो जाएगी। सबसे पहले बीएड फर्स्ट ईयर के जो स्टूडेंट हैं, आप अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं, ईयर चेक कर सकते हैं, सब्जेक्ट चेक कर सकते हैं, क्वेश्चन पेपर आईडी चेक कर सकते हैं। रोल नंबर के हिसाब से आप चेक कर सकते हैं कौन से सब्जेक्ट में आपकी यूएमसी बनी है, क्वेश्चन पेपर आईडी क्या रहेगी, किन किन स्टूडेंट की यूएमसी बनी है। यहाँ पर आप अपना रोल नंबर सर्च करके चेक कर सकते हैं और कौन से सब्जेक्ट में यूएमसी बनी है। उसके बाद जिन स्टूडेंट ने री हियरिंग के लिए अप्लाई किया था, बीटेक के जो स्टूडेंट है, यहाँ पर आप अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं, सेमेस्टर चेक कर सकते हैं, कौन से सब्जेक्ट में आपकी यूएमसी बनी थी और दोबारा री हियरिंग के लिए आपने अप्लाई किया था, तो यहाँ पर आप अपना जो है रोल नंबर चेक कर सकते हैं। 30 तारीख की आपकी यूएमसी हियरिंग की जो है सुनवाई होगी, उस दिन आपको एमडीयू कैंपस रोहतक जाना है। 30 तारीख को साढ़े दस बजे 30 सितंबर 2024 को। अगर आप इस लिस्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक करके आप सीधे लिस्ट को डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं। बाद ये आपकी सेकंड लिस्ट रहेगी। बीएड के सेकंड ईयर के जो स्टूडेंट है, एमएड के सेकंड सेमेस्टर के जो स्टूडेंट है, आपकी UMC hearing तीस सितंबर को दोपहर ढाई बजे स्टार्ट हो जाएगी। Controller of examination MD university Rohtak यहाँ पर आपको पहुंच जाना। जितने भी स्टूडेंट के नीचे रोल नंबर मेंशन है, तीस तारीख को आपकी हियरिंग है, एक घंटा पहले आपको पहुंच जाना है, डेढ़ बजे आपको पहुंच जाना है, ढाई बजे आपकी हियरिंग स्टार्ट हो जाएगी। अगर डिसीजन आने के बाद कोई स्टूडेंट सेटिस्फाई नहीं है रिजल्ट से तो तीस दिन के अंदर अंदर री हियरिंग के लिए अप्लाई कर सकता है। सबसे पहले बीएड सेकेंड ईयर के जो स्टूडेंट हैं, आप अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं, आपकी यूएमसी बनी है या फिर नहीं बनी, कौन से सब्जेक्ट में बनी है, उसकी क्वेश्चन पेपर आईडी क्या रहेगी, यहाँ पर आप आसानी से चेक कर सकते हैं। उसके बाद एमएड के सेकंड सेमेस्टर के जो स्टूडेंट हैं, यहाँ पर रोल नंबर चेक कर सकते हैं, आपकी यूएमसी बनी है या फिर नहीं बनी। अगर आप इस लिस्ट को डाउनलोड करना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, लिंक पर क्लिक करके आप सीधे ही लिस्ट को डाउनलोड करके चेक कर सकते हैं। इसके अलावा UMC hearing के रिगार्डिंग कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। वीडियो हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।